आलू मेथी की सब्ज़ी तो आपने कई बार खाई होगी, लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सर्दियों का खास आलू मेथी का पराठा। बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार होता है, ज़बरदस्त वाला टेस्ट आता है इसका, आपको ये बहुत पसंद आएगा। चटनी, चाय, दही किसी के भी साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका आटा लगाएंगे, जिसके लिए गेहूं का आटा डेढ़ कप मैं यहाँ पर ले रही हूँ। आप जितने पराठे बनाना चाहें उस हिसाब से आप आटा ले सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग, थोड़ी सी अजवाइन मैं ऐसे क्रश करके डाल रही हूँ, लगभग आधा छोटी चम्मच अजवाइन है ये। इसके साथ ही इसमें एक चम्मच मैं घी डाल रही हूँ, आप तेल भी डाल सकते हैं। साथ ही एक कप मैंने मेथी यहाँ पर लिया है, मेथी को अच्छे से धोकर हमने बारीक बारीक काट लिया है। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें और कोई मसाला हम नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि जो हम अंदर स्टफिंग भरेंगे उसमें हम और दूसरे मसाले डालेंगे। तो जैसे ही ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी, हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालें, सारा एक साथ बिल्कुल भी ना डालें। और जो हमें ये आटा लगाना है वो सेमी सॉफ्ट लगाना है, यानी बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है। तो ये देखिए सेमी सॉफ्ट आटा हमने लगाकर तैयार कर लिया है। इसे ढक देंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने देंगे। तब तक फिलिंग तैयार करते हैं। यहाँ हमने तीन बॉयल और मैश किए हुए आलू ले लिए हैं। इसमें हम मिक्स करेंगे एक कटा हुआ प्याज, दो कटी हुई हरी मिर्चें, मसालों में डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, खटाई के लिए एक चम्मच आमचूर पाउडर है, आप चाहें तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं। एक चम्मच सूखा पुदीना मैंने लिया है, अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालें, बहुत अच्छा स्वाद आता है। इसके साथ ही मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती और आधा चम्मच मैंने घी लिया है। आप घी की जगह तेल भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और ये जो फिलिंग है, जो स्टफिंग है, वो बनकर तैयार हो चुकी है। आटा भी सेट हो गया है, तो आटे को एक बार हम चेक कर लेते हैं। एक से दो मिनट के लिए आटे को हम एक बार और अच्छे से मसल लेंगे। इसके बाद आटे का थोड़ा सा बड़ा पोर्शन, क्योंकि मुझे बड़े-बड़े पराठे पसंद हैं, इनफैक्ट हमारी पूरी फैमिली में पसंद किए जाते हैं, तो थोड़ा सा बड़ा मैंने इसका जो पेड़ा है वो बनाया है। आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा इसे कर सकते हैं। अब इस पे हम डाल देंगे थोड़ा सा सूखा आटा, जो गेहूं का आटा होता है वो हमने लिया है, और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा बेलेंगे। फ़िलहाल जो पूड़ी का एक साइज़ होता है वो हम बेल लेंगे।
जैसे ये हो जाएगा, बीच में मैं इसमें थोड़ा सा दो तीन बूंदे घी की लगाऊँगी और अच्छे से इसे फैला देंगे। इसके बाद ये जो स्टफिंग हमने तैयार की है, इसका ऐसे एक राउंड बॉल जैसा बना लेंगे। स्टफिंग मैंने थोड़ी सी ज़्यादा ली है क्योंकि पढ़ा, पराठे जो है वो मैं बड़े बड़े बना रही हूँ और इसे इस तरीके से हम पैक कर देंगे। पराठे को पैक करने का तरीका सबका अलग अलग होता है, तो उस तरीके से आप पैक कर सकते हैं जैसे भी आप करते हैं। ऊपर का ये जो एक्स्ट्रा पोर्शन है वो मैंने हटा दिया है। अब हल्के हल्के हाथों से मैं इसे इस तरीके से प्रेस कर दूँगी और प्रेस करते हुए थोड़ा सा इस तरीके से फैला देंगे ताकि जो मसाला है वो पराठे में अच्छे से हर जगह फैल जाए। इसके बाद दोबारा ये जो सूखा आटा है गेहूँ का वो हम इसके ऊपर लगा देंगे और एकदम हल्के हल्के हाथों से हम इसे बेल लेंगे। पराठा पतला या मोटा टोटली आपके ऊपर है कि आप कैसा बनाना चाहते हैं। मुझे थोड़े मोटे मोटे और बड़े बड़े पराठे पसंद है, तो बिल्कुल मैंने वैसा ही बनाया है। तो देखिए हमने इसे बेल कर तैयार कर लिया है। तवा गरम है, फ्लेम को हमने मीडियम पर रखा है और इसे हम अच्छे से सिकने देंगे। जैसे ये एक तरफ से सिक जाएगा हम इसे पलट देंगे। और अब हम इस पर घी लगा रहे हैं। आप पराठों को तेल में भी बना सकते हैं, मैं घी में बना रही हूँ। अच्छे से हमने इस पर घी लगा दिया है। प्रेस करते हुए हम इसे अच्छे से सेकेंगे और उसके बाद थोड़ी देर बाद हम इसे दोबारा पलट देंगे। दोनों तरफ से इसी तरीके से हमें इसे पलट पलट के सेकना है और जो दूसरी तरफ है हम दूसरी तरफ भी इस पर घी लगा देंगे। बहुत ही करारा मैंने इसे बनाकर तैयार किया है। अगर आप भी करारा करारा पराठा बनाना चाहते हैं तो मीडियम फ्लेम पर इसे बनाएं, प्रेस करते रहें। दोनों तरफ से तेल या घी जो भी आप लगाना चाहते हैं अच्छे से लगाएं और इसी तरीके से आपका भी पराठा जो है वो एकदम बढ़िया क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो देखिए दोनों तरफ से मैंने इसे अच्छे से सेक लिया है। पराठा जो है आलू मेथी का ज़बरदस्त वाला बनकर तैयार हो गया है। एक बार मैं आपको दिखा भी देती हूँ, जो मसाला हमने इसके अंदर भरा है आलू का वो पूरे पराठे पर एकदम बढ़िया से भर चुका है। कोई भी जगह आपको खाली नहीं मिलेगी। बहुत ही डिफरेंट इसका टेस्ट आता है, आपको बहुत पसंद आएगा। कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।